मैं जैसे ही आज उत्रा एरपोर्ट पर तो मुझे तीन चार लोग मिले तीनों चरों में एक बात ही कान में बोली ये जरूर बोल देना थोड़ा हमारे सीने में ठंड पर जाए जी मैंने क्या के तो दिल्ली और पंजाम में आप तो सरकारी स्कूल खोलते हो या मुख्यमंत्र कि पत्नी अपने स्कूल खोल रही है है हद है हद है और फीस उसकी बहुत महेंगी है अगर भई साब अबर स्टेट को चलाने वाले खुब स्कूल खोलेंगे तो अगर सरकारी स्कूल होगा है यह बताओ वो क्यों चाहेंगे के सरकारी स्कूल अच्छे हो जाएं मैं जैसे ही आज उत्रा एरपोर्ट पर तो मुझे तीन चार लोग मिले तीनों चरों ने एक बात ही कान में बोली यह जरूर बोल देना थोड़ा हमारे सीने में ठंड पर जाए जी मैंने क्या किता दिल्ली और मंत्री की पत्नी अपने स्कूल खोल रही है है हद है हद है और फीस उसकी बहुत महेंगी है अगर बैसाब अबर स्टेट को चलाने वाले खुब स्कूल खोलेंगे तो अगर सरकारी स्कूल होगा है यह बताओ वो क्यों चाहेंगे कि सरकारी स्कूल अच्छे हो जाएं मैं जैसे ही आज उत्रा एरपोर्ट पर तो मुझे तीन चार लोग मिले तीनों चरों में एक बात ही कान में बोली यह जरूर बोल देना थोड़ा हमारे सीने में ठंड पर जाए जी मैंने क्या किता दिल्ली और मंत्री की पत्नी अपने स्कूल खोल रही है है हद है हद है और फीस उसकी बहुत महेंगी है अगर बैसाब अबर स्टेट को चलाने वाले खुब स्कूल खोलेंगे तो अगर सरकारी स्कूल होगा है यह बताओ वो क्यों चाहेंगे कि सरकारी स्कूल अच्छे हो जाएं मैं जैसे ही आज उत्रा एरपोर्ट पर तो मुझे तीन चार लोग मिले तीनों चरों ने एक बात ही कान में बोली यह जरूर बोल देना थोड़ा हमारे सीने में ठंड पर जाए जी मैंने क्या किता दिल्ली और मंत्री की पत्नी अपने स्कूल खोल रही है है हद है हद है और फीस उसकी बहुत महेंगी है अगर बैसाब अबर स्टेट को चलाने वाले खुब स्कूल खोलेंगे तो अगर सरकारी स्कूल होगा है यह बताओ वो क्यों चाहेंगे कि सरकारी स्कूल अच्छे हो जाएं मैं जैसे ही आज उत्रा एरपोर्ट पर तो मुझे तीन चार लोग मिले तीनों चरों में एक बात ही कान में बोली यह जरूर बोल देना थोड़ा हमारे सीने में ठंड पर जाए जी मैंने क्या किता दिल्ली और मंत्री की पत्मी अपने सुकूल खोल रही है हद है हद है और थीस उसकी बहुत महेंगी है